सेंट्रल जेल के अधीक्षक अनूप कुमरे की पहल पर सेंट्रल जेल में बंद ऐसे कैदियों का रिकॉर्ड खंगाला गया जिनकी उम्र 45 वर्ष या उससे अधिक थी। ऐसे सेंट्रल जेल में 446 कैदी बंद हैं जो 45 वर्ष या उससे अधिक उम्र के हैं। इनमें से 346 कैदियों को corona के पहले चरण की वैक्सीन लग चुकी है। बचे हुए 100 कैदियों को जल्द corona वैक्सीन लगाई जाएगी। दूसरे चरण की वैक्सीन भी कैदियों को दी जाने वाली है।
सेंट्रल जेल में बंद कैदियों को corona संक्रमण से बचाव के लिए वैक्सीनेशन की जा रही है। अब तक करीब 346 कैदियों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। यह वैक्सीन उन कैदियों को लगाई गई जिनकी उम्र 45 वर्ष या उससे अधिक है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार nagpur के सेंट्रल जेल में 2300 से अधिक कैदी बंद हैं। इनमें न्यायालयीन कैदी और सजायाफ्ता कैदियों का समावेश है। corona संक्रमण के चलते सेंट्रल जेल में भी कई कैदी इस महामारी की चपेट में आए थे। इससे कैदियों को बचाने के लिए दो जगह पर जेल प्रशासन ने अस्थायी जेल बनाई थी। एक अस्थायी जेल अजनी स्थित माउंट कार्मेल में और दूसरी कांग्रेस नगर स्थित होमगार्ड कार्यालय परिसर में बनाई गई थी। इससे होमगार्ड कार्यालय परिसर की अस्थायी जेल को यथावत रखा गया ताकि जरूरत पड़ने पर उसका उपयोग किया जा सके। जेल में corona संक्रमण को रोकने के लिए बाहर से आने वाले कैदियों को पहले मंगल मूर्ति लॉन में बने क्वारंटाइन सेंटर में रखा जाता है। उसके बाद उनकी पूरी तरह से वैद्यकीय जांच की जाती है। सेंट्रल जेल अस्पताल की वैद्यकीय अधिकारियों की पूरी संतुष्टि होने के बाद जब वह जेल अधीक्षक अनूप कुमरे को रिपोर्ट देते हैं, तब कैदियों को सेंट्रल जेल के अंदर भेजा जाता है। सेंट्रल जेल के अंदर भी जाने के बाद इन कैदियों को करीब 21 दिन अलग-अलग कमरों में रखा जाता है। उसके बाद उनकी वैद्यकीय जांच होने के बाद कैदियों को बैरक में भेजा जाता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BC news, nagpur.